जी हाँ दोस्तों, आपके अपने YouTube channel superexclamationtutorial में आपका स्वागत है। आज हम यहाँ 2007 के एनडीए सेकंड में पूछे गए जीएटी इंग्लिश का एंटोनियंस डिस्कस करेंगे, इसीलिए आप हमारे चैनल पर अंत तक बने रहिएगा। तो बिना देर किए हुए शुरू करते हैं दोस्तों। आपको बताते चलो दोस्तों, 2007 के सेकेंड एग्जाम में कुल 9 एंटोनियंस पूछे गए थे। कुल 9 एंटोनियंस पूछे गए थे, 9 सिनोनियम्स पूछे गए थे। सर्वप्रथम जानिए दोस्तों एंटोनियंस होता क्या है। एंटोनियंस जैसे आप हिंदी व्याकरण में पढ़े होंगे विलोम शब्द, उसी को इंग्लिश में भी पढ़ना होता है, उसको कहा जाता है एंटोनियंस। तो आपको अंग्रेजी में वर्ड दिया हुआ रहेगा और चार गो ऑप्शन दिया हुआ रहेगा, उसमें से चुनना होगा दोस्तों। जो वर्ड दिया हुआ रहेगा उसका एंटोनियंस यानी उल्टा शब्द कौन सा है, उसको इंग्लिश में चार गो ऑप्शन रहेगा, उसको चुनना होगा दोस्तों आपको। तो हम नौ गो जो पूछा गया था 2007 के सेकेंड एग्जाम में एंटोनियंस, उसको आज हम यहाँ डिस्कस करेंगे दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, पहला नंबर है सगेसस। पहला नंबर है सगेसस। सगेसस का मतलब होता है दोस्तों मेधावी। सगेसस का मतलब होता है मेधावी। सगेसस का मतलब होता है मेधावी। तो इसका एंटोनियंस क्या होगा? Option number A timid, option number B lacking sense of enterprise, option number C financial poor, option number D showing poor judgement. तो आपका आंसर हो एंटोनियंस होगा दोस्तों शोइंग पुअर जजमेंट, यानी कि क्वेश्चन नंबर 12 का आंसर दोस्तों option number D showing poor judgement होगा, शोइंग पुअर जजमेंट। अब क्वेश्चन नंबर 13 देखिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 13 में क्या कह रहा है। अगला है कैंट्रस, कैंटेंक्रस, ध्यान से पढ़िए दोस्तों, कैंटेंक्रस। कैंटेंक्रस का मतलब होता है झगड़ालू दोस्तों। कैंटेंक्रस का मतलब होता है झगड़ालू। ऑप्शन नंबर ए में है दोस्तों कन्वीवियल। ऑप्शन नंबर ए में है कन्वीवियल। कन्वीवियल मतलब होता है खुशनुमा। कन्वीवियल का मतलब होता है, पहले समझिए दोस्तों, कैंटेंक्रस का मतलब होता है झगड़ालू, झगड़ालू। ये आप कॉपी में नोट करते चलिए दोस्तों, क्योंकि ये एनडीए का previous year है, तो किसी भी जै-, जैसे SSC में भी पूछा जा सकता है, जो आने वाले एग्जाम है उसमें, आने वाले एनडीए के एग्जाम में भी पूछा जा सकता है, एयरफोर्स के एग्जाम में भी पूछा जा सकता है, नेवी के एग्जाम में भी पूछा जा सकता है कि previous year इस एग्जाम का एंटोनियंस उस एग्जाम में, उस एग्जाम का एंटोनियंस इस एग्जाम में, ऐसे ही EXAMINATION में पूछा जाता है दोस्तों। इसलिए आप कोई भी एग्जाम का प्रिपरेशन करते हैं तो इस साइनो एंटो को आप, सिनोनियंस एंटोनियंस को आप ध्यान से दिमाग में बैठाते हुए चलिएगा दोस्तों। तो कैंटेंकरस, कैंटेंकरस का मतलब होता है झगड़ालू। ऑप्शन नंबर ए में इसका कन्वीवियल, कन्वीवियल का मतलब होता है खुशनुमा, खुशनुमा। ऑप्शन नंबर अति ऑप्शन नंबर बी है दोस्तों प्लाइएबल, प्लाइएबल मतलब होता है लचीला, प्लाइएबल मतलब होता है लचीला। ऑप्शन नंबर सी में पेसिमिस्ट, पेसिमिस्ट माने होता है निराशावादी, निराशावादी। ऑप्शन नंबर डी में है बोल्ड दोस्तों। देखिए तो बोल्ड मतलब आप जानते ही होंगे, बोल्ड माने साहसी होते हैं, यानी कि साहसी या निर्भीक। तो कैंटेंकरस का जो एंटोनियंस होता है जो दोस्तों वो होता है कन्वीवियल। कैंटेंक कैंटेंकरस का एंटोनियंस होता है कन्वीवियल, तो आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा आंसर कैनवीवियल। अब आप क्वेश्चन नंबर तीन यानी कि चौदह एंटोनियंस के अनुसार क्वेश्चन नंबर तीन, एंटोनियंस नंबर तीन और क्वेश्चन नंबर के अनुसार चौदह है दोस्तों। अगला है चौदह गैरलस, अगला है गैरलस, अगला है दोस्तों गैरलस। गैरलस का मतलब होता है बातूनी, गैरलस का मतलब होता है बातूनी। तो इसका एंटोनियंस पूछा गया दोस्तों। ऑप्शन नंबर ए में है टायरसम, टायरसम मतलब होता है थकाने वाला। ऑप्शन नंबर बी में है दोस्तों हर्ष, तो हर्ष का मतलब होता है निर्मम या बहुत कठोर। ऑप्शन नंबर सी में है दोस्तों लाइट यानी कि प्रकाश। ऑप्शन नंबर डी में है दोस्तों क्वाइट यानी कि क्वाइट का मतलब होता है शांत। तो आप इस चारों में से गैरलस का एंटोनियंस चुनना है दोस्तों। तो गैरलस का एंटोनियंस होता है जो टायरसम होता है, तो यानी कि क्वेश्चन नंबर चौदह का आंसर है एंटोनियंस के अनुसार एंटोनियंस नंबर तीन का answer option number A tiresome होगा इसका एंटोनियंस दोस्तों। इसलिए आप ध्यान से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, तीनों में हम एक बार साफ से कर देते हैं दोस्तों। सगेरस का क्या बताया था दोस्तों? सगेरस का बताया थे ऑप्शन नंबर डी। और क्वेश्चन नंबर तेरह का कैंटेंकरस का क्या बताया दोस्तों? कन्वीवियल यानी कि तेरह का ऑप्शन नंबर ए। और चौदह का क्या बताया था दोस्तों? चौदह का चौदह का बताया था दोस्तों ए, चौदह का ए तो आपका टायरसम। आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए दोस्तों इसका। अब हम आगे बढ़ते हैं दोस्तों।
अब क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए दोस्तों, एंटोनियंस नंबर चार क्या दिया हुआ दोस्तों? प्रोफेन। प्रोफेन, प्रोफेन का मतलब होता है दोस्तों अपवित्र, इसका मतलब होता है अपवित्र। आप ध्यान से देख लीजिए दोस्तों। तो ऑप्शन नंबर ए में है सेक्रिड, सेक्रिड का मतलब होता है पवित्र। आर्टलेस का मतलब होता है कलाहीन दोस्तों। ऑप्शन नंबर सी में है रिगिड, रिगिड का मतलब होता है कठोर। ऑप्शन नंबर डी में है एस्प्रिएशन, एस्प्रिएशन मतलब होता है कलंक। तो आपका प्रोफेन यानी कि अपवित्र का एंटोनियंस हो जाएगा सेक्रिड, सेक्रिड मैंने पवित्र, यानी कि क्वेश्चन नंबर पंद्रह का आंसर आपका ए हो जाएगा दोस्तों। अब क्वेश्चन नंबर सोलह देखिए और एंटोनियंस नंबर पाँच देखिए दोस्तों। क्वेश्चन नंबर सोलह में क्या दिया हुआ है दोस्तों? तो सोलह नंबर में क्या है दोस्तों? अब अष्ट्रुस, अब अष्ट्रुस का मतलब होता है दोस्तों अव्यक्त, अव्यक्त। इसका एंटोनियंस पूछा है हमें दोस्तों। तो ऑप्शन नंबर ए में है क्रेजी, क्रेजी का मतलब होता है सनकी, पागल या मूर्ख। ऑप्शन नंबर बी में है दोस्तों क्लेम, क्लेम का मतलब होता है शांत या चुपचाप। ऑप्शन नंबर सी में है दोस्तों ऑबिसियस, ऑबिसियस का मतलब होता है ऑबिवियस, ऑबिवियस का मतलब होता है अस्पष्ट, अस्पष्ट। ऑप्शन नंबर डी में है दोस्तों बाउंडलेस, बाउंडलेस का मतलब होता है असीम, यानी कि अव्यक्त, अव्यक्त का मतलब व्यक्त, व्यक्त यानी कि अस्पष्ट। तो ऑप्शन नंबर सी आपका एंटोनियंस हो जाएगा अब अस्ट्रूस का, अब एस्ट्रूस का एंटोनियंस ऑबिवियस यानी कि स्पष्ट हो जाएगा दोस्तों, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। अब ऑप्शन नंबर सत्रह देखिए दोस्तों, सत्रह क्या कह रहा, कह रहा है? अब हॉरंट, अब हॉरंट का एंटोनियंस पूछा है। अब हॉरंट, अब हॉरंट का मतलब होता है घिनौना, अब हॉरंट का मतलब होता है घिनौना, अब हॉरंट का मतलब होता है घिनौना। तो इसका एंटोनियंस पूछा है दोस्तों, तो ऑप्शन नंबर ए में है टर्स, टर्स का मतलब होता है संक्षिप्त दोस्तों, टर्स का मतलब होता है संक्षिप्त। और ऑप्शन नंबर बी में अट्रैक्टिव, अट्रैक्टिव, अट्रैक्टिव का मतलब होता है दोस्तों आकर्षक। ऑप्शन नंबर सी में है दोस्तों मैच्योर, मैच्योर का मतलब होता है पूर्णता विकसित। ऑप्शन नंबर डी में है दोस्तों यूजुअल, यूजुअल मतलब सामान्य। तो घिनौना का आपका एंटोनियंस हो जाएगा आकर्षक, यानी कि सत्रह का ऑप्शन नंबर बी अट्रैक्टिव। अब हॉरेंट का एंटोनियंस अट्रैक्टिव हो जाएगा दोस्तों। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए दोस्तों पूरा क्लीन से। पंद्रह का आपका प्रोफेन का एंटोनियंस का बताए थे, प्रोफेन का एंटोनियंस बताए थे स्केर्ड। और सोलह का क्या बताया था दोस्तों, सोलह का सी होगा दोस्तों, समझाए थे, एक्सप्लेन किए थे। सत्रह का होगा अब हॉरेंट का अट्रैक्टिव, यानी कि आप तीनों का स्क्रीनशॉट ले लीजिए दोस्तों। अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अब क्वेश्चन नंबर अठारह देखिए दोस्तों। अठारह में क्या पूछ रहा है, किस वर्ड का एंटोनियंस पूछ रहा है। अठारह में पूछ रहा है इम्पर्टिनेंट, इम्पर्टिनेंट का आपका एंटोनियंस पूछा है। इम्पर्टिनेंट का मतलब होता है अशिष्ट, अशिष्ट। तो ऑप्शन नंबर ए में है दोस्तों पोलाइट, पोलाइट का मतलब होता है सब, पोलाइट का मतलब होता है सब। ऑप्शन नंबर बी में है दोस्तों ऑप्शन नंबर पर परटबिंग, प, परटबिंग का मतलब होता है दोस्तों परेशान, परेशान करना। परट्यूबरिंग का मतलब होता है दोस्तों परेशान करना। ऑप्शन नंबर सी में है दोस्तों क्यूरियस, क्यूरियस का मतलब होता है जिज्ञासु। ऑप्शन नंबर डी में है स्टेडी, स्टेडी का मतलब होता है बढ़ता या घटता प्रतीत होता हुआ। तो इम्पर्टिनेंट का मतलब आपको क्या बताया दोस्तों, बताए थे दोस्तों अशिष्ट, अशिष्ट का मतलब शिष्ट, शिष्ट का मतलब सब है, यानी कि आपका पोलाइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अठारह का आंसर ए। अब क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर उन्नीस क्या है दोस्तों, किस वर्ड का एंटोनियंस पूछा है, एवेनेसेंट। एवेनेसेंट का मतलब होता है क्षणभंगुर, क्षणभंगुर। ऑप्शन नंबर ए में है दोस्तों स्कैंटी, स्कैंटी का मतलब होता है अल्प, स्कैंटी का मतलब होता है अल्प। ऑप्शन नंबर बी में है दोस्तों लास्टिंग, लास्टिंग का होता है दोस्तों देर या, देर या देर तक रहने वाला। ऑप्शन ऑप्शन नंबर बी में दोस्तों लास्टिंग, लास्टिंग का मतलब होता है देर या देर तक रहने वाला। ऑप्शन नंबर सी में दोस्तों एंग्विश, एंग्विश का मतलब होता है पीड़ा दोस्तों, एंग्विश का मतलब होता है पीड़ा। ऑप्शन नंबर डी में है दोस्तों स्कैटर्ड, स्कैटर्ड का मतलब होता है छितरा हुआ। तो क्वेश्चन नंबर उन्नीस का दोस्तों आपको बताया था क्षणभंगुर, एवेनेसेंट का मतलब होता है क्षणभंगुर और लास्टिंग का मतलब होता है देर तक रहने वाला है, यानी कि क्षणभंगुर का एंटोनियंस लास्टिंग हो जाएगा दोस्तों, यानी कि आपका क्वेश्चन नंबर उन्नीस का आंसर बी हो जाएगा। एनवेसेंट यानी क्षणभंगुर का आंसर लास्टिंग देर तक रहने वाला। अब क्वेश्चन नंबर 20 और एंटोनियंस नंबर 9 दोस्तों आपको पहले ही बता चुके हैं 2007 के सेकेंड एग्जाम में कुल 9 एंटोनियंस पूछे गए थे, यानी कि एंटोनियंस नंबर 9 है और क्वेश्चन नंबर 20 है। किस वर्ड का पूछा गया दोस्तों? इम्रबोलियो, इम्रबोलियो, इम्रबोलियो का ब्रोगोलियो का मतलब होता है दोस्तों, इम्ब्रोलियो का होता है, इसको पढ़िए बढ़िया से दोस्तों, इम्ब्रोलिगो, इम्ब्रोलियोगो का मत, मतलब होता है दोस्तों उलझन। इसका मतलब क्या होता है दोस्तों? उलझन, उलझन। इसका एंटोनियंस पूछा दोस्तों, तो ऑप्शन नंबर ए में है pleasant situation, option number B में दोस्तों क्रिटिकल, क्रिटिकल का मतलब होता है, क्रिटिकल का मतलब होता है आलोचनात्मक। ऑप्शन नंबर सी में दोस्तों एम्बिग्यूटी, एम्बिग्यूटी मतलब होता है, एम्बिग्यूटी का मतलब होता है दोस्तों अनिश्चितता, अनिश्चितता। और क्रिटिकल का मतलब बताया था दोस्तों आलोचनात्मक। ऑप्शन नंबर डी में एमनेस्टी, एमनेस्टी माने आम माफी यानी कि सार्वजनिक क्षमा। तो आपका क्वेश्चन नंबर 20 और एंटोनियंस नंबर 9 का आंसर आपका एंटोनियंस हो जाएगा दोस्तों प्लीजेंट सिचुएशन। इम इम्ब्रोलिगो का मतलब होता है दोस्तों उलझन, तो प्लीजेंट सिचुएशन का मतलब आरामदायक स्थिति। जी हाँ दोस्तों, अगर हमारा ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो दोस्तों तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर करिएगा, जो खासकर आने वाले कोई भी एग्ज़ाम देने वाले हैं, जो जिसमें खासकर इंग्लिश पूछा जाता है उसमें सिनोनियम्स तो सिनोनियम्स antonyms तो पूछा जाता ही हो, होगा दोस्तों। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।